Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. पर इसे सास बहु की जोड़ी बताया जा रहा है। लांच बॉक्स में अपनी हाजर जवाबी से मज़दार तड़का लगाएंगे शारो खान जिन्होंने कहा कि शायद उनकी अंग्रेजी कमजोर होनी की वज़े से उन्हें हॉलिवुट की फिल्में नहीं मिलती। लेकिन वो चाहेंगी कि एक दिन ऐसा आए जब टॉम क्रूज हिंदी फिल्म में काम की इच्छा ज़ता हैं। और लांच बॉक्स में धेर सारी मिर्श लेकर आई है सारा अली खान क्योंकि मुंबई में एक शानी मंदिर में पूजा और दान के बाद सैफ अली खान की बेटी सारा को सोशल मीडिया पर ट्रोल किया गया। कुछ खाने पीने की चीजें मौसमी होती हैं जिसका पूरे साल इंतिजार करना पड़ता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे सल्मान खान के शो बिग बॉस का। तो इस बार बिग बॉस में सल्मान खान क्या धमाल करने वाले हैं। चलिए खुद उन्हीं से सुन लेते हैं। नाइस, कामरा और अक्शन बोसे ही सल्मान खान शुरू हो गया। खाने पीने के शौकीन लोगों को तो बस शादी ब्या के सीजन का इंतजार रहता है। वैसे हवाओं में कई शादियों के चर्चे हैं। तो कुछ खबरें ऐसी भी उड़ रही हैं जो बेशक सल्मान खान के फैंस के लिए खुश खबरी साबित हो सकती है। हलाकि अब तक कुछ भी ऑफिशिली तो नहीं बताया गया लेकिन फिर भी कुछ तो है। सल्मान खान की बहन अरपिता ने कट्रीना कैफ और सल्मान खान की मम्मी सल्मा की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट की। जिसमें काट्रीना कैफ और सल्मान खान की मम्मी बहुत ब्यार से एक दूसरे को गले लगाए नजर आई तस्वीर पोस्ट करने की देरी थी कि देखते ही देखते सल्मान खान के फैन्स ने उनका रिश्टा पक्का कर दिया सल्मान खान कब शादी करेंगे और किस से शादी करेंगे ये तो वक्त बताएगा सोशल मीडिया पर इन तस्वीरों के वाइरिल होने के बाद उनकी मम्मी सल्मा को बधाईयों का सिलसिला शुरू हो गया एक यूजर ने लिखा साज बहु बोल जिसके बाद अर्पिता ने इसका जवाब काफी मज़दार अंदाज में कॉमेंट में बंदर वाला इमोजी बना कर दिया कट्रीना और सल्मान की मा की तस्वीर देखकर एक यूजर ने इसे साज बहु का रिष्टा बताया तो एक ने सलमान खान की मम्मी को कट्रीना को बहू बना लेने की सलाह दे डाली जबकि एक यूजर ने लिखा बहू हतारी आराम से जप्पी पाओ हाला कि कुछ देर बाद ही अरपिता ने इस तस्वीर को जिलीट कर दिया लेकिन तब तक सोचल मीडिया पर एक तस्वीर की स्क्रिप्ट ने पूरी फिल्म तयार कर दी थी लोगों ने तस्वीर पोस्ट करने की वज़े भले ही ना पूछी हो लेकिन डिलीट करने के बाद कयास लगाने जरूर शुरू कर दिये इससे पहले प्रियंका चोपड़ा ने फिल्म भारत छोड़ी थी तो सल्मान ने कट्रीना कैफ को सुनदर सुशील लड़की बताते हुए उनका फिल्म में स्वागत किया था कट्रीना माल्टा पहुची तो सल्मान के फैंस ने अपने आप आगे की स्टोरी बना डाली विसे कट्रीना के सल्मान के परिवार के साथ बहुत अच्छे रिष्टे हैं और वो अक्सर उनके फामली फंक्शन में भी नदर आती है सल्मान खान अपनी मम्मी के साथ माल्जा में शूटिंग के दौरान कई बार वक्त गुजारते नजर आये तो कट्रीना कैफ की भी सल्मान खान की बहन और मम्मी के साथ तस्वीरे वाइरल हुई हाला कि अब तक फैन्स ने इस बात पर भी अटकले लगानी शुरू करती हैं कि सल्मान खान माल्जा में शूटिंग के दौरान अपनी मम्मी और बहन को क्यों ले गए थे अंच बोक्स में अब बात रायता पहलाने की सल्मान खान को लेकर एक बार फिर सोशल मीडिया पर बवाल मच गया लेकिन इस बार वो बेवज़े ही सुर्खियों में आ गए त्विटर पर कुछ ऐसा हुआ जिसकी वज़े से सल्मान खान की दरिया दिली पर सवाल उखने लगे और इसकी वज़ा रहा जावेद जाफरी का एक ट्वीट जिसकी वज़े से सल्मान ट्रोल के निशाने पर आ गए बार से जूचते केरल की इन तस्वीरों के सामने आने के बाद कहा गया कि कई दूसरे स्टार की तरह सल्मान ने भी मदद का एलान किया है सल्मान की दरिया दिली के बारे में जावेद जाफरी ने एक ट्वीट किया और इस सवाल को हवा देदी कि क्या वाकई सल्मान ने केरल की मदद की है जावेद जाफरी ने ट्वीट किया सुना है कि सल्मान खान ने केरल के लिए 12 करोड रुपे दान में दिये है ये आदमी कुछ अलग ही तरह का है कितनों की दुआएं लेके चल रही हैं इसे एक शक्स ने लिखा कि जो कुछ भी सुना जाए जरूरी नहीं कि वो सची हो जब तक कि आधिकारिक तोर पर ना कहा जाए तो वही एक ने लिखा बिना कंफर्म कि ये कुछ भी पोस्ट नहीं करना चाहिए ये सिर्फ एक स्टंट है उन्होंने कुछ भी नहीं दान दिया तो वही एक यूजर ने तो केरल सरकार का वो ट्वीट पोस्ट कर दिया जिसमें केरल के लिए दान देने वाले फिल्मी कलाकारों को केरल सरकार ने धन्यवाद दिया था और इस ट्वीट के साथ उस यूजर ने लिखा इसमें सल्मान कहां है आप जो कुछ भी इंटरनेट पर सुनते हैं वो सच नहीं होता 12 करोड बहुत बड़ी राशी है वैसे सल्मान खान इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म भारत की शूटिंग के लिए माल्टा में है और अटल जी के निधन के पांच दिन बाद शोग जताने के लिए ट्रोल किये जा चुके हैं ऐसे में केरल के लिए 12 करोड का दान देने की बाद पर ट्रोल ने सवाल उठा दिये इसके बाद सोशल मीडिया पर किरकिरी जहलने के बाद जावेज जाफी ने ट्विटर पर सफाय दी और कहा कि जब तक उन्हें मदद के बारे में पुखता जानकारी नहीं मिल जाती तब तक इसे हटा रहे हैं वैसे केरल में बाड से मची तबाही के बाद राज़नीती से लेकर फिल्म इंडस्ट्री तक कई लोग मदद के लिए सामने आ चुके हैं अमिता बच्चन शारुखान और इंटरेट पर सुर्खियां बटोर चुकी प्रिया प्रकाश से लेकर बाहु बली प्रभास तक केरल को तबाही से निपटने के लिए योगदान दे चुके हैं तो वही रंदीप हुड़ा खुद केरल की रिलीफ गाम्स में काम करते नजर आए रंदीप हुड़ा की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल भी हो रही हैं अभिशेक बच्चन करीब दो साल बाद फिल्म में दिखाई देंगे अभिशेक बच्चन पूरी टीम के साथ अमरिस्तर के स्वर्ण मंदर पहुचे जहां उन्होंने माथा टेकव और गुरुद्वारे में सेवा की स्वर्ण मंदर में अभिशेक बच्चन को सेवा करते देख वहां मौजूद लोग हैरान हो गये अपनी फिल्म के प्रोमोशन के लिए माधूई दिख्षित के शो में पहुची काजोल आशा भोसले को देखकर बेहत खुश हो गई और जैसे ही आशा भोसले ने काजोल की फिल्म का गाना गाया तो काजोल उन्हें चेर करने से खुद को रोक नहीं पाई और इस दौरान माधूई दिख्षित आशा भोसले का विडियो बनाने लगी टाइगर श्रॉफ के साथ लंच डेट पर गई दिशा पतानी जैसे ही खाना खाकर रेस्टरॉन से बाहर निकली फैंस ने उन्हें घे लिया हाला कि इस दौरान टाइगर श्रॉफ सो भीर से निकल गए लेकिन जैसे ही उन्होंने पीछे मुड़ कर देखा तो दिशा पतानी फैंस से घिरी हुई थी नेहा धूपिया ने अपना 49 जन दिन मनाया इस मौके पर करन जोहर ने एक पार्टी दी थी जिसमें कई स्टार्स के साथ फैशन डिजाइनर्ज मनेश मलोत्रा भी पहुँचे इस दौरान नेहा धूपिया ने केक काटा और सभी लोगों ने नेहा को जन दिन की बधाई दी